मेरा नाम प्रोफेसर मैनेजर पांडे है। मैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के भारतीय भाषा केंद्र में हिंदी का प्रोफेसर था और अध्यक्ष भी। आजकल मैं रिटायर्ड हूँ। मैं आपके सामने जो भाषण देने जा रहा हूँ, उसका संबंध उस पाठ्यक्रम से है जिसका नाम है SAHITYA ka itihas darshan। आज के मेरे व्याख्यान का विषय है SAHITYA ke naye itihas lekhan की संभावनाएँ। इस पाठ को पढ़ने के बाद आपको एक तो यह मालूम होगा कि हिंदी साहित्य के या किसी भी साहित्य के इतिहास के नए लेखन में क्या-क्या बातें जरूरी होती। पहली बात मैं यह कहना चाहूँगा कि SAHITYA ka itihas एक तरह से अतीत से संवाद का प्रयास है। दूसरी बात यह है कि साहित्य का इतिहास पुरानी रचनाओं का लिखा जाता है, लेकिन उनका अभिप्राय समकालीन संदर्भ में व्याख्यायित किया जाना चाहिए। मतलब तुलसीदास के बारे में साहित्य का इतिहास जो होगा वह तुलसी की रचनाशीलता की व्याख्या के साथ साथ यह भी ध्यान में रखा जाएगा उसमें कि आज तुलसीदास का क्या अर्थ और महत्व है। तीसरी बात यह है कि साहित्य का इतिहास स्वभाव से द्वंद्वात्मक होता है। उसमें इतिहास, साहित्य और समाज के बीच द्वंद्वात्मक प्रक्रिया चलती है। एक चौथी बात यह भी है कि इस द्वंद्वात्मक प्रक्रिया को एक प्रसिद्ध विचारक रॉबर्ट वाईमान ने विगत सार्थकता और वर्तमान अर्थवत्ता कहा है। इस व्याख्यान में आपको उसका भी अर्थ मालूम होगा।
इस व्याख्यान में यह भी मालूम आपको होगा कि कैसे साहित्य के इतिहास में विचारधारा क्रियाशील रहती है और काम करती है। कैसे साहित्य में कभी-कभी सेंसरशिप के माध्यम से सत्ताएँ अपना काम करती हैं, यह भी मालूम होगा। और यह भी मालूम होगा, इसमें मैं चर्चा करूँगा कि जॉर्ज लुकाच ने 1910 में एक लेख लिखा था जिसका संबंध साहित्य के इतिहास के स्वरूप से है। उसके बाद एक दूसरे विचारक हैं पश्चिम के, हंस रॉबर्ट जॉस, उन्होंने भी एक निबंध लिखा था लगभग 50 वर्ष बाद, मतलब लुकाच के निबंध के 50 वर्ष बाद, जिसमें उन्होंने साहित्य के इतिहास में रचनाओं के पाठकीय ग्रहण के महत्व का विश्लेषण किया है। इस तरह आप साहित्य के इतिहास के प्रसंग में एक और बात, प्राय साहित्य के इतिहास में केवल कविता, कहानी, उपन्यास की बात होती है। मेरी राय ये है कि उसमें जो ज्ञान का साहित्य लिखा जाता है उसको भी शामिल करना चाहिए। तो एक तरह से एक और आखिरी बात यह है कि भारत में स्वाधीनता आंदोलन के दौरान बहुत सारा ऐसा साहित्य लिखा गया जिस पर अंग्रेजों ने पाबंदी लगाई, प्रतिबंध लगाया। हिंदी साहित्य के किसी इतिहास में प्रतिबंधित रचनाओं का उल्लेख नहीं होता। यह एक विडंबना है। इसलिए नए इतिहास में प्रतिबंधित रचनाओं पर भी विचार किया जाना चाहिए। तो ये सब बातें आपको मालूम होंगी। आइए अब हम इन बातों को थोड़ा विस्तार से देखें। SAHITYA ka itihas लेखन अतीत से, अतीत के लेखकों और उनकी कृतियों से वर्तमान का संवाद है। यह संवाद इतिहास लेखक की जिज्ञासाओं, आकांक्षाओं और तैयारी के अनुरूप होता है। यह एक प्रकार से कृतियों के कालजीवी और कालजयी होने की प्रक्रिया का हिस्सा भी है। संवाद में हमेशा विवाद की गुंजाइश रहती है। इसलिए साहित्य के इतिहास में केवल संवाद ही नहीं, विवाद भी होना चाहिए। प्रसिद्ध दार्शनिक हाइडगर ने कहा था कि संवाद की प्रक्रिया में होना और इतिहास में होना समान रूप से पुराने साथ साथ चलने वाले और लगभग एक होते हैं। इसका अर्थ यह भी हुआ कि साहित्य के इतिहास को संवाद धर्मी होना चाहिए। साहित्य का इतिहास हमेशा एक सामूहिक गतिशील प्रक्रिया है, जिसके माध्यम से स्मृति की रक्षा होती है। वह संवाद भी इसलिए है कि व्यक्ति केवल अपनी चेतना तक सीमित नहीं रह सकता। साहित्य का वही इतिहास सार्थक होता है जो अतीत की रचनाओं को अपने समय और समाज की आकांक्षाओं के संदर्भ में समझे और उनका मूल्यांकन करे। प्रसिद्ध आलोचक वाल्टर बेंयामिन ने लिखा है कि कृतियों को उनके अपने समय में रखकर देखने के बदले उनका बोध करने वाले समय, अर्थात इतिहासकार के समय में रख कर देखना ज़रूरी है। इस प्रक्रिया में साहित्य का इतिहास बोध का हिस्सा बनता है, केवल इतिहास की सामग्री नहीं। साहित्य का इतिहास द्वंद्वात्मक दृष्टि की मांग करता है, क्योंकि साहित्य के बोध में द्वंद्वात्मक दृष्टि काम करती है। साहित्य के बोध में द्वंद्वात्मक दृष्टि की बात बहुत पहले कार्ल मार्क्स ने की थी। उन्होंने लिखा था कि कलाकृति कलात्मक अभिरुचि से युक्त पाठक समुदाय का निर्माण करती है, जो कला के सौंदर्य के आस्वादन में रुचि रखता है। इस तरह उत्पादन केवल चेतना के लिए वस्तु ही पैदा नहीं करता, बल्कि वस्तु के लिए चेतना भी पैदा करता है। इसके उदाहरण के रूप में आप छायावाद की कविता को देख सकते हैं। जब छायावाद की कविता आई तो हिंदी में केवल उसकी निंदा हो रही थी। छायावाद के काल में ही निराला ने मुक्त छंद लिखा, जिसको कुछ लोग रबर छंद कहते थे, कुछ लोग केचुआ छंद कहते थे। आज पचहत्तर साल बाद अब न छायावाद के निंदक हैं, न मुक्त छंद के आलोचक। क्या हुआ? असल में छायावादी कवियों ने पाठकों के मन में अपने लिए जगह बनाई, पाठकों की चेतना का निर्माण किया और इसलिए पाठकों की चेतना ने छायावाद की कविता को स्वीकार किया, उसके महत्व को स्वीकार किया। जिसको मैं सार्थक द्वंद्वात्मक दृष्टि कहता हूँ, उसकी व्याख्या रॉबर्ट वाईमान नाम के एक आलोचक ने की है। उसको वो विगत सार्थकता और वर्तमान अर्थवत्ता की समझ कहते हैं। मतलब साहित्य के इतिहास में रचना और रचनाकारों पर दो तरह से विचार करना चाहिए। एक तो जब वे रचनाकार थे और रचना उन्होंने की तो उस समय उनका, उनकी सार्थकता क्या थी, और दूसरा ये कि आज उनकी अर्थवत्ता क्या है। रॉबर्ट वाईमान ने लिखा है कि इस दृष्टि से अगर साहित्य के इतिहास पर विचार होगा तो एक ओर पुरातात्विक दृष्टि और दूसरी ओर रूपवादी दृष्टि से छुटकारा मिलेगा। इस पद्धति से जो व्यापक इतिहास दृष्टि बनेगी उसके भीतर वर्तमान और अतीत निरंतर गतिशील प्रक्रिया के रूप में होंगे और मनुष्य एक ऐतिहासिक व्यक्ति के रूप में सामने आएगा। इस पद्धति में अंतर्वर्ती और बाह्यवर्ती के साथ प्रक्रिया और प्रकृति दोनों की अंत प्रक्रिया अंतःक्रिया होगी और परिवर्तन और मूल्य में गतिशील संबंध बनेगा। जिनको रॉबर्ट वाईमान का यह निबंध पढ़ना हो वो दो किताबों में से किसी को पढ़ सकते हैं। रॉबर्ट वाईमान की किताब है लिटरेरी हिस्ट्री कोलन, या चाहे उसको छोड़ दीजिए, दूसरी एक किताब है जिसमें ये निबंध मौजूद है, किताब का नाम है new directions in literary history, उसमें भी रॉबर्ट वाईमान का यह लेख है। रॉबर्ट वाईमान का भी का यह भी विचार है कि साहित्य स्वयं इतिहास भी है और इतिहास साहित्य की संरचना और उसके अनुभव का हिस्सा भी है। वे यह भी कहते हैं कि एक आलोचक के रूप में इतिहासकार का उद्देश्य क्या है। असल में रॉबर्ट वाईमान इतिहासकार के लिए दो गुण एक साथ जरूरी मानते हैं कि वह एक इतिहासकार तो हो ही, वह अच्छा आलोचक भी हो। आप इस बात को हिंदी साहित्य के इतिहासों से समझ सकते हैं कि वही इतिहास ज़्यादा महत्वपूर्ण है जिसके लेखक बड़े आलोचक भी हैं, जैसे रामचंद्र शुक्ल। इस प्रक्रिया में मैं पहले भी आपसे कह चुका हूँ और फिर दोहरा रहा हूँ कि साहित्य का इतिहास साहित्य की आलोचना की तरह ही न विचारधारात्मक आग्रहों से मुक्त होता है, न ज्ञान की राजनीति से। ये दोनों उसमें काम करते हैं, इसलिए उसमें राजनीति भी आती है और नैतिक आग्रह भी काम करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि सौंदर्य बोधीय चुनाव प्रायः विचारधारात्मक चुनाव होते हैं। मान लीजिए कि धूमिल की कविता एक आदमी को पसंद आती है, दूसरे को पसंद क्यों नहीं आती? क्योंकि दोनों का दृष्टिकोण, दोनों की विचारधारा दो तरह की है। एक की दृष्टि या दृष्टिकोण और विचारधारा से उसका मेल है, दूसरे से नहीं है, इसलिए उसको नहीं आता पसंद। साहित्य के इतिहास में राजनीतिक चेतना की उपस्थिति देखनी हो तो रामचंद्र शुक्ल का इतिहास देखिए। रामचंद्र शुक्ल के इतिहास में तीन बातें। एक तो उनके इतिहास में स्वदेशी की भावना पर बहुत जोर है। दूसरा यह है कि इसी कारण उनके इतिहास में विदेशी प्रभाव की बड़ी कड़ी आलोचना है। जिस समय रामचंद्र शुक्ल इतिहास लिख रहे थे, उस समय हिंदी में पश्चिम के कला और साहित्य संबंधी वादों का बहुत जोर था। उस सबको ध्यान में रखकर आचार्य शुक्ल ने कहा था कि आजकल पाश्चात्यवाद वृक्षों के बहुत से पत्ते कुछ हरे नोचे हुए, कुछ सूख कर गिरे पाए गए, यहाँ पारिजात पत्र की तरह प्रदर्शित किए जाने लगे हैं, जिससे साहित्य उपवन में बड़ी गड़बड़ी दिखाई देने लगी है। इन पत्तों की परख के लिए अपनी आंखें खुली रखने और उन पेड़ों की परीक्षा करने की जरूरत है जिनके ये पत्ते हैं। मतलब जो बात है वो पैदा क्यों और कहाँ और कैसे हुए हैं, इसका ज्ञान अर्जित किए बिना उन बातों को अपनाने को आचार्य शुक्ल अनाड़ीपन कहते थे, उसको नापसंद करते।
कभी-कभी सेंसरशिप भी, चाहे वो राजसत्ता की हो या समाज की हो, साहित्य के इतिहास में सेंसरशिप का भी दखल होता है। अब आप दो तीन उदाहरण लीजिए। तेलुगु का साहित्य के दो उदाहरण हैं। बहुत पहले तेलुगु की एक कवित्री थी मुद्दु पलानी। मुद्दु पलानी, उसका काव्य ग्रंथ था राधिका सांत्वनम। पुरानी रचना थी, पर बीसवीं सदी में छपी तो हंगामा मच गया। उसके विरोध में आंदोलन चले, उस पर पाबंदी लगी, तो उसके पक्ष में आंदोलन चला, फिर पाबंदी हटाई गई। ये एक तरह से साहित्य के इतिहास में राजसत्ता की दखलंदाजी का प्रमाण है। यही नहीं, बीसवीं सदी में एनटीआर जब मुख्यमंत्री थे आंध्र के, तो उन्होंने तेलुगु के कवि वरवर राव की कृति भविष्य चित्रपटम पर पाबंदी लगाई। लेखक को जेल भी हुई थी। अभी कुछ दिन पहले एक प्रसंग सामाजिक सेंसरशिप का सामने आया। तमिल के एक लेखक हैं पी मुरुगन, उनके खिलाफ वहाँ की कुछ जातीय समूहों ने आंदोलन चलाया और मजबूर होकर मुरुगन को ये घोषणा करनी पड़ी कि लेखक के रूप में आज से मैं मर गया हूँ, कुछ लिखूँगा नहीं। ये सब साहित्य के इतिहास में चर्चा का बिंदु है। पर दुखद बात यह है कि किसी भी साहित्य के इतिहास में इन चीजों की चर्चा नहीं होती। अब आप एक और प्रसंग लीजिए, हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित। स्वाधीनता आंदोलन के दौर में हिंदी में ऐसा बहुत सारा साहित्य लिखा गया जिस पर अंग्रेजों ने पाबंदी लगा दी। वो साहित्य दो तरह का था। एक तो सर्जनात्मक साहित्य था जिसमें कविता, कहानी, उपन्यास, नाटक आदि शामिल थे, और दूसरे ज्ञान का साहित्य था जिसका संबंध इतिहास, राजनीति और अर्थशास्त्र से था। आश्चर्य की बात यह है कि हिंदी साहित्य के किसी इतिहास में इन प्रतिबंधित रचनाओं का कोई उल्लेख नहीं होता, जबकि आज उनमें से बहुत सारी रचनाएँ दोबारा छपकर सामने आ रही हैं और आई हुई हैं। मैं साहित्य के इतिहास से संबंधित तो और विचारकों की राय आपके सामने रखना चाहता हूँ। 1910 में जॉर्ज लुकाच ने साहित्य के इतिहास के सिद्धांत पर एक लेख लिखा था। तब जॉर्ज लुकाच मार्क्सवादी नहीं थे। इस निबंध में जॉर्ज लुकाच ने कहा था कि साहित्य में रूप का बहुत महत्व होता है। उन्होंने यह भी कहा था कि इतिहास के लिए सक्षम आलोचना दृष्टि की ज़रूरत होती है। तीसरी बात उन्होंने ये भी कही थी कि साहित्य में रूप ही सामाजिक होता है क्योंकि वही रचना को पाठकों तक ले जाता है और पाठकों के बोध का माध्यम बनता है। जॉर्ज लुकाच के लेखन के बाद हंस रॉबर्ट जॉस नाम के एक दूसरे जर्मन विचारक ने एक निबंध लिखा था। उस हाँ लगभग जॉर्ज लुकाच के निबंध के 60 साल बाद 1970 के लगभग, जिसमें उन्होंने यह कहा है कि साहित्य के इतिहास को पाठकीय ग्रहण का इतिहास बनाना चाहिए। मतलब अलग अलग समय में एक रचना को या अनेक रचनाकारों को, विभिन्न रचनाकारों की रचनाओं को पाठक क्या कैसे स्वीकार करते हैं, कैसे ग्रहण करते हैं। दूसरी बात उनकी अत्यंत महत्वपूर्ण है और वो कालजयी कृति के प्रसंग में भी ध्यान में आती है। उन्होंने यह भी लिखा है कि अभिग्रहण का मतलब रिसेप्शन का, रचनाओं के रिसेप्शन या अभिग्रहण का एक सौंदर्य शास्त्र होता है और उस सौंदर्य शास्त्र को भी ध्यान में रखना चाहिए इतिहासकारों को, क्योंकि साहित्य के इतिहास, उन्होंने लिखा है कि अगर साहित्य के इतिहास का पूरा नवीनीकरण करना है होगा तो ऐतिहासिक वस्तुनिष्ठता को किनारे करके अभिग्रहण और प्रभाव को सौंदर्य शास्त्र के केंद्र में लाना होगा। मतलब पाठकीय ग्रहण और पाठकीय प्रभाव को। अब ऐसा कोई इतिहास हिंदी में तो लिखा नहीं गया है, मेरी जानकारी में पश्चिम में भी नहीं लिखा गया है, पर यह इतिहास लेखन का एक दृष्टिकोण है।
साहित्य और पाठकों के बीच संबंध के प्रसंग में यह भी ध्यान में रखने की बात है कि प्रत्येक पाठक एक निश्चित ऐतिहासिक और समाजशास्त्रीय संदर्भ से निर्धारित होता है। आज के पचास साल पहले कबीरदास या तुलसीदास के पाठक जो जो लोग थे, पचास साल बाद अब वही नहीं है और उनका न समाज वही है, न उनका दृष्टिकोण वही है, न उनका इतिहास संबंधी दृष्टिकोण वही है। एक और बात की ओर मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ कि साहित्य के इतिहास को केवल सर्जनात्मक साहित्य का इतिहास नहीं होना चाहिए। बहुत पहले अंग्रेज़ी के प्रसिद्ध आलोचक जॉनसन ने कहा था कि साहित्य का इतिहास एक समाज या उसकी भाषा में प्राप्त ज्ञान का आकलन है, मूल्यांकन है। तो ज्ञान तो असल में सर्जनात्मक साहित्य में भी व्यक्त होता है और विवेचनात्मक साहित्य में भी व्यक्त होता है। अंग्रेज़ी में ये प्रवृत्ति है कि उसमें कभी-कभी ज्ञान के साहित्य को भी इतिहास में शामिल करते हैं, पर हिंदी में आज तक ये नहीं हुआ है। जैसे मान लीजिए कि राजनीति शास्त्र की किताब है, इतिहास की किताब है, जैसे बहुत प्रसिद्ध है सुंदरलाल की किताब भारत में अंग्रेजी है, ऐसी भाषा में वो किताब लिखी गई है कि वो साहित्य की भाषा लगती है। काहे नहीं उस पर विचार हो जी। मेरा, मेरी राय ये है कि हिंदी साहित्य के इतिहास को हिंदी वांग्मय का इतिहास बनाना जरूरी है। मतलब हिंदी भाषा में जो ज्ञान और सर्जना है वो दोनों का इतिहास हिंदी साहित्य के इतिहास को होना चाहिए, तभी इतिहास सार्थक होगा। ये जो सुंदरलाल की किताब है उस पर उन्नीस सौ उनतीस में अंग्रेजों ने, अंग्रेजी राज ने पाबंदी भी लगा दी थी। अब और भी ऐसी इतिहास की किताबें लिखी गई हैं जो अच्छी भाषा में हैं, इतिहास की दृष्टि से भी अच्छी हैं, लेकिन उनका कोई उल्लेख नहीं होता, इतिहास में कोई चर्चा नहीं होती। आखिरी बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये है कि आज के ज़माने में अनुवाद का बहुत महत्व है।
क्या अनुवादों को भी हिंदी साहित्य के या किसी भी साहित्य के इतिहास में स्थान होना चाहिए? अच्छा देखिए, अनुवाद भी कई तरह के होते हैं। भारत में तो अनुवादों की एक विशाल और भव्य परंपरा रही है। भारत में पंद्रहवीं, सोलहवीं सदी में भारत की अधिकांश भाषाओं में रामायण, महाभारत, श्रीमद् भागवत और भगवत गीता, इनके अनेक सर्जनात्मक अनुवाद हुए। सर्जनात्मक अनुवाद इसलिए कह रहा हूँ कि वो जो ग्रंथ हैं, वो उस भाषा के महान काव्य माने जाते हैं। केवल अनुवाद कोई नहीं कहता उनको। अब ये जैसे अनेक हैं, मान लीजिए मैं कुछ का नाम आपके सामने रखना चाहता हूँ। असम के शंकर देव ने भागवत का अनुवाद किया। तो राम सरस्वती नामक महाकवि ने रामायण और महाभारत का असमी भाषा में अनुवाद किया। बांग्ला में कृत्तिवास ओझा ने रामायण लिखी। तो उड़िया में जगन्नाथ दास ने भागवत, बलराम दास ने रामायण और सारला दास ने महाभारत का अपनी भाषा में सर्जनात्मक अनुवाद किया। अनुवाद का ऐसा काम तेलुगु में, कन्नड़ में भी हुआ है। अब ये सारे अनुवाद हैं मूलतः। तो कहे नहीं अनुवाद को भी, और अनुवाद को जब आप साहित्य के इतिहास में स्थान देंगे तो ये नहीं कर सकते कि मध्यकाल के अनुवादों को तो जगह दीजिए और आधुनिक काल के अनुवाद को न दीजिए, क्योंकि आधुनिक काल के अनुवाद भी साहित्य चेतना को बनाने, बिगाड़ने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कौन नहीं जानता कि रविन्द्रनाथ टैगोर की गीतांजलि के हिंदी में अनेक अनुवाद हुए हैं और रविन्द्रनाथ टैगोर की कविता का हिंदी कविता पर गहरा असर पड़ा है, बल्कि इस बात को रामचंद्र शुक्ल भी स्वीकार करते थे, आलो, आलोचना भी करते थे। इसलिए मेरा अनुरोध है और आग्रह है कि हिंद SAHITYA ke itihas में।
अनुवादों को भी स्थान मिलना चाहिए। साहित्य की, हिंदी साहित्य की एक समस्या, उसके अखिल भारतीय स्वरूप की पहचान की समस्या भी। एक प्रसंग केवल रखना चाहता हूँ, दो। पहला प्रसंग ये है कि मराठी के सभी संत भक्त कवियों ने ज्ञानेश्वर से लेकर बाद के दिनों तक के मेरे पास दो दर्जन नाम हैं उन कवियों के, जो मैं सब आपको पढ़कर सुनाऊँगा नहीं, आप चाहें तो स्वयं खोजिए कि सभी कवियों ने ज्ञानेश्वर से लेकर एक तरह से कहिए कि आज के काल, माने मध्यकाल के अंत तक कवियों ने मराठी के साथ साथ हिंदी में भी कविताएँ लिखी। हिंदी साहित्य के इतिहास में केवल नामदेव की चर्चा होती है और वो भी चूँकि रामचंद्र शुक्ल ने किया है, इसलिए बाद के इतिहास वाले दोहराते हैं, ना उसके पहले वाले को जानते हैं ना उसके बाद वाले को जानते हैं। इसलिए हिंदी भाषा की कविता के अखिल भारतीय स्वरूप को समझने के लिए मराठी संतों और भक्तों द्वारा लिखी गई हिंदी कविता का भी हिंदी साहित्य के इतिहास में समावेश होना चाहिए। आखिरी बात यह है कि यह बात बहुत कम लोग जानते हैं कि जितने भारत के मुगल बादशाह थे, अकबर से लेकर बहादुर शाह जफर तक, उन सबने ब्रजभाषा हिंदी में कविता लिखी है। उन कविताओं को हिंदी साहित्य के इतिहास में स्थान क्यों नहीं मिलना चाहिए? यही मेरा कहना है, यही मेरी बात है।